So hello guys, welcome to Traidev. आ गए आप लोग। सो सो आज हम बनाने वाले हैं login page with the help of Material UI. Last time हमने जो ऐप बनाया था, अगर आपने लास्ट टाइम की वीडियो देखी हो और पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। एक वीडियो है जिसमें हमने टू डू ऐप बनाया था विद द चक्रा यूआई, ठीक है। तो इसमें बहुत से कमेंट्स आए थे कि यार मटेरियल यूआई भी यूज़ करो क्योंकि ट्रेंड में वो भी है। तो ये हमने login page बनाया, बहुत ही simple login page है और यूआई की अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी मिलेगी आपको। एंड आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। गिटहब का लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, ईजीली कोड उठाओ, एन पी एम आई करो, प्रोजेक्ट स्टार्ट, ठीक है। तो ये कैसे बनाएंगे हम, with the help of React and Material UI, ठीक है। इसका कोड दिखाऊं यार, बहुत ही सिंपल कोड है। देखो ऐप डॉट जे एस बहुत ही बेसिक कोड है, बड़े ईजी तरीके से आप ये बना सकते हो एंड अपने किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। साइन अप बनाओ, लॉगिन बनाओ, कॉन्टैक्टस बनाओ, कोई भी, अ, फॉर्म बनाओ ईजीली, ठीक है। और ये सोशल लॉगिन भी, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। एंड प्लीज़ यार वीडियो को लाइक शेयर कर देना, सब्सक्राइब तो खैर तुम लोगों ने नहीं किया है तो कर लेना, और ऑलरेडी कर रखा है तो बहुत दुआ सलाम, ठीक है। चलो फिर जय श्री राम। सो, चलो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसको हम बंद कर देते हैं, अपन चलते हैं बिल्कुल सिंपल विजुअल स्टूडियो कोड, ठीक है। क्या बंद करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, न्यू ही करना पड़ेगा, न्यू विंडो, ठीक है। तो यहाँ पे हम करेंगे ओपन, ओपन में जाके डॉक्यूमेंट्स में, यार बहुत काम होता है भाई, रिएक्ट, ठीक है। यहाँ फोल्डर बना लेते हैं, हम्म, प्रोजेक्ट नाम से ऑलरेडी फोल्डर है, तो यहाँ पे बना देते हैं मटेरियल, मटेरियल लॉगिन, ठीक है। इसको ओपन कर लेता हूँ मैं। एंड यहाँ पे ना आपको एक काम करना पड़ेगा, टर्मिनल, न्यू टर्मिनल, इसको बड़ा कर लें एक बार, ठीक है, बड़ा बड़ा कर लेते हैं। एंड सी डी करके बैक जाओ, फिर यहाँ पे क्रिएट रिएक्ट ऐप, और स्टार्टिंग में क्या लाना हमने को, एन पी एक्स, ठीक है। अब अपने ऐप का नाम दे दो, तो हम क्या देने वाले हैं, मटेरियल लॉगिन, जो हमारी डायरेक्टरी का नाम था। अब ये क्रिएट होना स्टार्ट हो गया। और गाइज अगर आपको ये नहीं पता कमांड क्या होती है, तो भाई पूरी playlist पड़ी हुई है रिएक्ट के ऊपर, कंप्लीट रिएक्ट जे एस, ठीक है। इसको देखना मत भूलना, काफ़ी इंटरेस्टिंग सीरीज़ है और काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे इसके अंदर, ठीक है। मज़ा आ जाएगा मतलब, ठीक ठीक है भाई, रहने दे अभी। ओके ये स्टार्ट हो रहा है, तब तक यार चाय नाश्ता कर आओ, सुबह हो रही है तो, और रात हो रही है और दारू वारू भी आओ, ठीक है। मैं वीडियो कट करता हूँ। ओके सो गाइज हमारा ऐप क्रिएट हो चुका है, तो अपने को क्या करना है, आप सी डी मटेरियल लॉगिन, ठीक है, इसमें आ जाएंगे। और वैसे भी ऑलरेडी आप देख सकते हो ये हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। डायरेक्टरी स्ट्रक्चर मैं इस प्रोजेक्ट में नहीं समझाने वाला हूँ क्योंकि उसमें लगता है बहुत टाइम, वीडियो पड़ी हुई है, देख लेना, ठीक है। सो इसको पब्लिक को ऐसे ही रहने देते हैं। सोर्स अपना एक बार एक बार ना एन पी एम आई कर लेते हैं, sorry N P M start, I तो इंस्टॉल करने के लिए होता है ना।
तो आप देख सकते हो ये लॉगिन गया, बेसिक अपना डिज़ाइन आ गया। तो जल्दी से इसको क्लीन कर लेते हैं, एक सेकंड दो, स्पीड कर दे रहा हूँ वीडियो को, ठीक है। उड़ाओ इसको, ठीक है। तो ये हमारा हेलो ट्राइदेव आ गया, सिंपल, ठीक। तो अब हमें बनाना स्क्रैच है। तो यार इसके लिए ना एक पहले तो नया टर्मिनल ले लो और इसको साइड बाय साइड रखने में कितना मज़ा आएगा ना, एक बार देखते हैं। एक साइड में ये और एक साइड में ये, व्हाट्सअप खुल रहा है। विंडो का साइज़ काफ़ी है ना, थोड़ा स्लो स्मॉल कर देते हैं, ठीक है। अब दिखाई दे रहा है और यहाँ पे ऐप दिखाई दे रहा होगा साइड बाय साइड, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वैसे भी रिएक्ट है, हॉट रीलोड हो गई। हॉट रीलोड का मतलब पता है ना, हेलो सब्सक्राइब चैनल। मैं तो बोलता रहूँगा भाई, ठीक है, मैं तो बोलता रहूँगा, मुझे चाहिए सब्सक्राइबर्स, ठीक है। ईमानदारी सुन लो, कैसे भी सुन लो, ठीक है। तो अब यहाँ पे सबसे पहले हमें इंस्टॉल करना है मटेरियल लाइब्रेरी, वो अपन एक बार गूगल कर लेते हैं, ठीक है, कि क्या होता है, कैसे होती है इंस्टॉलेशन डायरेक्ट, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसमें हम एन पी एम में जाएंगे तो आपको ये कमांड कॉपी करनी है और यहाँ पे आके पेस्ट करनी है। सिंपल डॉक्यूमेंटेशन आराम से पढ़ लेना, इतना टाइम नहीं है, ठीक है। और यान से भी कर सकते हो, पी एन पी एन पता नहीं पी क्या होता है, यान का तो पता है मुझे, यान में यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो सिंपल इसको भी इंस्टॉल होने दो, मटेरियल लाइब्रेरी इंस्टॉल हो जाएगी और इंस्टॉल होकर वो किस में आती है, पैकेज डॉट जेसन में। प्ले लिस्ट फॉलो करो, ये भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं क्या इंपैक्ट आया, कुछ इंपैक्ट आया इसका? हम्म, नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं आया, क्योंकि हमें वो कंपोनेंट इंपोर्ट करने पड़ेंगे। तो चलो अपनी नींव कर, आ, कुछ स्टार्ट कर देते हैं बनाना। अम्मा यार फ़ोन आ रहा है, क्या करें इसको, रिमाइंड भी फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है। So guys material U I install हो चुका है, तो चलिए अपना कोड स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना अपने को दो काम करने हैं। App dot C S S की जगह हम यूज़ करेंगे यहाँ पे सैस, और गाइस सैस यूज़ करना स्टार्ट कर दो, बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है, सी एस एस का एक्सटेंशन। एंड इसको भी चाहो तो कर लो यार, सेम सेम रखो, अलग अलग रखो, क्या करना, ठीक है। तो पहले हम index dot C S S लिख देते हैं, थोड़ी सी बॉडी में लिखनी है हमें, मार्जिन ज़ीरो रहने देते हैं, ठीक है। फॉन्ट फैमिली ये पूरी हटा दो, ठीक है, इतना रहने दो, काफ़ी है। एंड विथ रख दो कितनी, हंड्रेड परसेंट, या हाइट रख दो hundred V H, right. Comment करके बताओ अगर थोड़ा सा सी एस एस में या सैस में कोई इशू हो तो, ठीक है। इसका colour F seven F seven F seven ले लेते हैं। अच्छा ये वाइट जैसा ही है। <laughs> अलाइन आइटम because हम सेंटर में रखेंगे तो सेंटर, और जस्टिफाई कंटेंट भी सेंटर, नाइस, ठीक है। हम्म, बढ़िया, ठीक है, हो गया। अब ये कोई एरर आ रहा है अपने पास, कहाँ पे, इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर नहीं, ऐप डॉट जे एस में। अच्छा ये कंटेंट चला गया मैं, ओके। ये बोल रहा है, हाँ सॉरी ये नहीं मिला था, हम इसको चेंज कर दो ऐसे, ठीक है। और इंडेक्स डॉट जे एस में भी चेंज कर दो। बेसिक बेसिक चीज़ें यार बतानी पड़ती हैं, ठीक है। अब क्या है, सॉरी गलत उड़ा दिया। ये बोल रहा है compile with problems, node modules can not find module Sass, तो अपने को सैस भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो गाइस एक बार ये और इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। सो ये आपका एरर चला जाएगा। सो गाइस सैस अपडेट हो चुका है, ठीक है। तो ये हमारी index dot C S S है, देखो काम कर रही है नहीं कर रही है, ठीक है। <laughs> अंधेरा हो गया, तो इसको वापस चेंज कर देते हैं, ये काम कर रहा है, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं हम कोडिंग अपने ऐप डॉट जे एस के अंदर। तो सबसे पहले अपने को यहाँ पे लेना है बॉक्स, ठीक है। ये आ रहा हमारा मटेरियल यू आई से, एंड आपने देखा होगा मटेरियल यू आई ऊपर हमारा इंपोर्ट हो चुका है, ठीक है। अब बॉक्स के अंदर हमें सबसे पहले ऐड करना अपना कंपोनेंट ट्री। कंपोनेंट के अंदर हम इसको ऐड करेंगे एज अ फॉर्म, ठीक है। इसका आप देखना एच टी एम एल कमाल क्या होगा। एंड नो वैलिडेट, हमें अब इसको वैलिडेट नहीं करना है, ठीक है, ये प्रॉपर्टी है। एंड ऑटो कंप्लीट हमें रखना है ऑफ, जैसे क्या होता है ना ऑटोमेटिक यूज़र के नेम वगैरह आ जाते हैं, वो नहीं करना आपने। अब देखो, ठीक है, तो एक बार इसको बंद करके देख लें क्या आता है, कुछ आया क्या? एरर हो गया, अभी कुछ नहीं आया, ब्लैंक आया, ठीक है। तो कुछ प्रॉपर्टीज़ वगैरह ऐड करनी पड़ेंगी पहले। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे div class name container white, ठीक है, ये क्लासेस हैं, इनको स्टाइल करेंगे बड़ा आराम से हम। हम्म, डिव क्लास नेम, और इसमें गाइस क्लास नेम चलता है ना, क्लास नेम चलता है डायरेक्ट, पैडिंग एंड then एक एस थ्री का टैग ले लेते हैं जिसमें हम लिखेंगे welcome back. ये आ रहा है क्या? हम्म, ये तो आ रहा है। टैग के अंदर की वैल्यू और चाहिए होती है ना। अब इसके बाद यहाँ पे हम लिख देंगे to keep connected with us please log in with your email address या ईमेल और पासवर्ड, सॉरी और नहीं आएगा, एंड आएगा, हिंदी में और आएगा, ठीक है। कुछ भी अच्छा खासा शेप लाने के लिए ना थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ती है यार, है ना। ताजमहल की नींव भी ऐसी रखी हुई होगी। Div class name input card, ये अभी हम ना अपने ऐप डॉट सैस के अंदर ना इसको डिज़ाइन करेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। पहले मैं एच टी एम एल लिख लूँ। अब इसके बाद हमें यहाँ पे लेनी है टेक्स्ट फील्ड, टेक्स्ट फील्ड जो कि मटेरियल यूआई से आएगी। क्लास नेम इनपुट, क्योंकि इसको भी हम आईडी क्लास वगैरह देंगे, आईडी दे दो, आउटलाइंड बेसिक, ठीक है। लेबल की भी प्रॉपर्टी होती है जिसमें हम ऐड कर देंगे user name slash email, person कुछ भी ऐड कर सकता है। वेरिएंट आउटलाइंड, टेस्ट करें क्या आता है। अब एक चीज़ देखी, जो हमारा मटेरियल यूआई के अंदर काम था ना वो तो बिल्कुल परफेक्ट हुआ है एक ही बार में, <laughs> ठीक है। तो यार थोड़ा सा ना इसको बड़ा कर लेते हैं यहाँ पे, हम्म, ऐसे। अब इसको कॉपी पेस्ट कर लो सिंपल एक बढ़ाने के लिए, इधर ऐड कर दो क्योंकि यार ज़्यादा ऐड करना बेकार है ना। पासवर्ड, बस उसमें एक प्रॉपर्टी और ऐड करनी पड़ेगी जिसके अंदर हमें लिखना पड़ेगा टाइप पासवर्ड, ठीक है। तो कोई फील्ड और आ गई पासवर्ड नाम से। अभी आ रहा है साइड बाय साइड, करेंगे इसको भी चेंज करेंगे।
ठीक है, तो ये तो हमारा हो गया फॉर्म जिसके अंदर हमारी फील्ड्स आ गई। अब यहाँ पे हमें ऐड करना है डिव क्लास नेम, क्योंकि हमें अपना वो भी लगाना ना, सोशल लॉगिन भी लगाना है ना, ठीक है, जिसके अंदर हम ऐड करेंगे पी एंड इसमें डाल देंगे और कंटिन्यू विद। एक काम करते हैं, थोड़ा सा ना इसको फॉर्मेट कर लेते हैं, अच्छा लगेगा। फॉर्मेट डॉक्यूमेंट, देखा कितने प्यार से कितनी तमीज़ से आ गया। इसलिए कहते हैं यूज़ किया करो एक्सटेंशंस का, काफ़ी अच्छी होती हैं, ठीक। एंड यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे अपने social icons, class name social icons, ठीक। डिव क्लास नेम पहले ऐड कर देंगे गूगल बाबा, जिसमें हम लगाएंगे अपनी इमेज। इमेज का क्लास नेम है सोशल आइकन, या इमेज रखने में कोई दिक्कत नहीं, आइकन नहीं है ना। और सोर्स, इसके बाद ऑल्ट, ऑल्ट का भी नाम दे देना, मतलब सही रहता है लगाने से। अब एक काम करते हैं, इमेज और डाल देते हैं, सही लगेगा। अपने पब्लिक के अंदर ही मूव कर देते हैं। वैसे एक काम कर सकते हो आप, एक बनाओ फोल्डर इसमें असेट्स नाम से। वैसे इतने सारे असेट हैं नहीं, बट फिर भी ठीक है। मैं बताऊँ कहाँ से कॉपी होंगे ये। ये होंगे मेरे ऑलरेडी जो बना हुआ प्रोजेक्ट है उससे। कैसी रही ड्रैग एंड ड्रॉप, जैसे कोई मिल गया हमारा ऋतिक रोशन ने बताया था ना कि आप एक फ़ाइल को ले आके दूसरी फाइल पर ड्रैग कीजिए, आपकी फ़ाइल कॉपी हो जाएगी सर। वही वाला काम हुआ यहाँ पे भी, ठीक है। यहाँ हम देंगे एसेट्स एंड इस पर देंगे गूगल डॉट पी एन जी। देखते हैं यार एक बार में आती है नहीं आती है, क्या बात है, एक बार में आ गई तो। एंड then हमें इसको करना है पेस्ट, कितनी बार, थ्री टाइम्स, क्योंकि यहाँ पे हम आइकन लगाएंगे गूगल, मेटा, फेसबुक भी बोल सकते हो, हम मेटा बोल देंगे यार डाल लो, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा एप्पल, मतलब एप्पल लॉगिन, और यहाँ आएगा मेटा। हम्म, कुछ तो गलत कर दिया मैंने। अच्छा ये बंद नहीं हुआ है, my bad. Check करने हुआ कहाँ बंद नहीं हुआ ये।
ओके अच्छा जी, ये बंद होना रह गया और मैंने इसको गलती से कॉपी पेस्ट कर दिया, तो भाई एक सेकेंड रुकना है ना। वो लगा है भाई, रिएक्ट इस मामले में बहुत स्ट्रिक्ट है। मतलब जो टैब है ना, ये हम जैसे लोगों के लिए किया है जो एच टी एम एल में कहीं भी कोई भी टैब खोल के छोड़ देते थे। अब बेटा तमीज़ से ऐड करो वरना कुछ नहीं होगा। अब इसको लगाने के बाद ना हमें कुछ नहीं करना, लास्ट हमारा कंपोनेंट है। और गाइस आप लोग कह रहे होगे अगर मुझे सी एस एस साथ में लिखनी चाहिए थी, बट यार सी एस एस एक साथ लिखेंगे ना लुक आता जाएगा ऐप के अंदर। एक बटन और बनाना है क्योंकि ज़्यादा बड़ा फॉर्म है नहीं, आपको बहुत ही ईजी होगा इंडिकेट करना, ठीक है। बटन लॉग, ठीक है, ये हमारा login form बन चुका है। बटन कितना बढ़िया लग रहा है आप देख सकते हो, ठीक है। मटेरियल बटन है क्या इसके अंदर? बटन आप देख सकते हो, ये मटेरियल आ रहा है। हम्म, इसे क्लोज भी करना पड़ेगा। हम्म, ठीक है। मटेरियल बटन तो इतना खास आ नहीं रहा है ना, तो अपने, अपन इसको कस्टम ही रखेंगे। बाकी देखते हैं क्या कर सकते हैं अपने स्टाइल में, है ना। चलो इतना हो गया। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना सी एस एस, सैस जिसे कहते हैं आप। हम्म, इसमें ऑलरेडी स्टाइल है, इसको उड़ा दो। हम खुद की स्टाइल लिखना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले क्या है हमारा, इसको बंद कर देते हैं, इसको भी बंद कर देते हैं। कंटेनर वाइट, और हम यहाँ पे सी एस एस नहीं सैस लिख रहे हैं, वो भी सेम होती है बट कुछ डिफरेंट होता है। आप कुछ चीज़ें चाइल्ड भी लिख सकते हो, है ना। With 520 pixel, height auto और मार्जिन भी ऑटो। हम्म, देखते रहो देखते रहो। एंड बॉर्डर रेडियस दे देते हैं जिससे थोड़ा सा दिखने में ये अच्छा लगे, और वो हम देते हैं 4 पिक्सल, ज़्यादा नहीं। हम्म, आप देख सकते हो बॉक्स आ गया एक, और इसके आगे बॉर्डर रेडियस भी आ गया, है ना। थोड़ा सा डिज़ाइन में आ गया अपने, बाकी धीरे धीरे करके सब आएगा। कंटेनर पैडिंग, पैडिंग हमें देनी है 40 पिक्सल राइट लेफ्ट और 70 पिक्सल टॉप बॉटम। यार कभी याद नहीं हुआ कि राइट लेफ्ट कौन सा है, टॉप बॉटम कौन सा है। कंटेनर टाइटल, फॉन्ट साइज़ आप दे दो थर्टी पिक्सल। वैसे रैम यूज़ कर करो यार, मेरा रिकमेंडेशन ये है कि रैम यूज़ करोगे ना ज़्यादा बेटर रहता है। फॉन्ट वेट भी दे दो सेवन हंड्रेड, बोल्ड रखने के लिए थोड़ा सा उसे। कलर, कलर कोडिंग देनी है हमें hash two nine two nine two, black colour का ही कोड होता है, काफ़ी अच्छा। और मार्जिन बॉटम दे दो बारह पिक्सल। अब देखो कंटेनर टाइटल देखना एक बार मैच कर लेते हैं। ओके, हमने दिया नहीं था तो यहाँ पे हमें क्लास नेम ऐड करना दोबारा, ठीक है। अब देख सकते हो कितना अच्छा आ गया देखने में, कितना अच्छा लग रहा है अभी। अब उसके बाद हमें देना है कंटेनर पैरा, उसमें भी क्लास हमने नहीं ऐड करी है, वैसे पैरा नहीं सब हेडिंग देना यार, इग्नोर मानना है इसको साउंड को, ठीक है। गली के कुत्ते हैं, बहुत भौंकते हैं। साइज़ हमें देना है फिफ्टीन, फॉन्ट दे रहा है four hundred, colour coding change करनी है हमें five four five four five four. कितना ईजी है ना अगर हम इस तरीके से दें। अब इसको मेरे भाई हेड भी कर दो, क्लास नेम यहाँ पे भी ऐड करना होगा ना। चाहो तो वीडियो को टू एक्स पे देख लो, हाँ देखो कितना अच्छा लग रहा है देखने में। चलो बाकी जल्दी जल्दी स्टाइल करते हैं अपने। अब इसके बाद हमारा क्या बचा, इनपुट कार्ड। यहाँ तक आ गया कंटेनर सब हेडिंग तक। अब इनपुट कार्ड ऐड करेंगे क्लासेस के बेस पे ही। मार्जिन टॉप टेन पिक्सल। अब आया हमारा साइज का रोल। इसी के अंदर हम अपने इनपुट को डिज़ाइन कर सकते हैं। जो इनपुट टैग है बाहर लिखने की ज़रूरत नहीं है। हंड्रेड परसेंट विथ आएगी। मार्जिन टॉप हम देख सकते हो fifteen pixel and margin bottom भी दे ही देते हैं टेन पिक्सल। देखा स्टाइल आ रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है पहले से। यही होता है, ठीक, क्योंकि इसमें विद जैसे मैंने हंड्रेड परसेंट दी तो उतना एरिया कवर कर लिया उसने। अब उसके बाद हमने एक ऐड किया था लाइन, तो लाइन का हमारा कलर रहेगा, ज़्यादा कलर कोड हम चेंज नहीं करेंगे, यही ले लेते हैं। एंड इसके बाद मार्जिन टॉप वो दे देते हैं टेन पिक्सल। एंड इसके बाद लाइन पैरा, एंड यहाँ पे हमें देना है फॉन्ट साइज एटीन पिक्सल। मैं बताऊँगा कौन सी लाइन की बात हो रही है, और टेक्स्ट लाइन सेंटर। हम्म, ये एक और कंटिन्यू विथ की बात हो रही है। तो देखो लाइन इसमें होगा ऑलरेडी, एंड हमें यहाँ पे भी क्लास ऐड करनी पड़ेगी। तो आप देख सकते हो और कंटिन्यू विथ सेंटर में आ गया with the good style step. Hmm, login अच्छे लग रहा है, ग्रे कलर लग रहा है। अब हमें ऐड करना है सोशल आइकन।
डिस्प्ले हम यूज़ करेंगे फ्लेक्स, फ्लेक्स डिस्प्ले काफ़ी यूज़फुल है। जस्टिफाई कंटेंट करेंगे स्पेस बिटवीन, देखना कितने स्टाइल ईजी आ जाएगा। हम्म, अभी क्या करा आपने, dot Google comma dot Apple जो हमने क्लासेस दी थी, देन डॉट मेटा, इन तीनों पे हमें एक कोड अप्लाई करना है जिसका हम रखेंगे background hash F seven F seven F seven, ये भी वाइट का कलर कोड होता है। एंड इसका हम रखेंगे with 120 pixel, sorry my bad, and display हम इसकी भी रखेंगे फ्लेक्स, एंड अलाइन आइटम करेंगे सेंटर, क्योंकि ये उस क्लास के अंदर जस्टिफाई करेंगे सेंटर प्रीवियस पेरेंट क्लास से, एंड बॉर्डर रेडियस जिसे थोड़ा सा अच्छा लगे दिखने में 5 पिक्सल। ठीक है, आप देख सकते हो आ गया। यहाँ पे ना थोड़ी सी गलती हो गई है, सुधार लेंगे। ठीक है, आप देख सकते हो तीनों के ऊपर बॉर्डर आ गया, कलर आ गया, कॉमा लगा लगा के, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी हमें। अब ज़रा अपनी प्रॉपर्टी देख लेते हैं, सोशल आइकन्स, और मुझे जहाँ तक लग रहा है सोशल की स्पेलिंग गलत कर दिया मैंने। गाइस यहाँ पे सोशल आइकन्स बार बार रिपीट नहीं होंगे, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गई थी गलती से, तो इसको याद रखना, सॉल्व कर लेना। वैसे कोड डिस्क्रिप्शन में पड़ा है, कोई इशू नहीं है। ठीक है, बटन कार्ड, अब हम कार्ड पर लगाएंगे बटन अपनी स्टाइल, जिसके अंदर आप विड्थ देंगे बटन की 100%। सेकंड प्रॉपर्टी ये है बैकग्राउंड, जो बैकग्राउंड कलर देना हमें वो हम देंगे back black, and then text align centre. ठीक है, देख रहे हो बटन स्टाइल हो रहा ना अच्छे तरीके से। एंड इसके बाद text align centre, border radius, border radius थोड़ा बहुत देना अच्छी बात है, 5 पिक्सल जैसे कि हमने पहले दिया था, margin top 15 pixel. And same हम इसी के अंदर एज अ चाइल्ड बटन को टारगेट करेंगे जो हमने बटन क्लास दी थी, जिसके अंदर हमें ऐड करना है पैडिंग 20 पिक्सल। नसीब ही खराब है यार। बैकग्राउंड इसका हम कर देंगे ट्रांसपेरेंट, क्योंकि हमने अपने पेरेंट को बैकग्राउंड कलर दे दिया है और हमें बटन के बैकग्राउंड कलर की कोई नीड नहीं है। कलर हमें इसका करना पड़ेगा वाइट, क्योंकि ग्रे से काम, ब्लैक से काम नहीं चलेगा। आउटलाइन नन करनी पड़ेगी, मतलब जो हमारी डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमें नन करनी पड़ेंगी, as like border. Font size हम थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे इसका 16 पिक्सल, एंड कर्सर हम इसका कर देंगे पॉइंटर। ओके, फिर इसको बंद भी करना होगा ना मेरे भाई। ओके, आप देख सकते हो कर्सर पॉइंटर। अच्छा, कर्सर का मतलब क्या है ना, यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं कि हमें हैंड चाहिए या एरो चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो हम यहाँ पे वो ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद ना होवर पे क्लास लगाएंगे क्योंकि पता नहीं चल रहा है कि बटन पे होवर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो वही हम सैस यूज़ कर रहे हैं, तो हमें ज़्यादा क्लास लिखने की ज़रूरत नहीं है। एंड होवर बैकग्राउंड कलर हमें देना है इसका एफ एफ एफ, बैकग्राउंड हटा दो, कलर की ज़रूरत नहीं है। एंड कर्सर हमें कर देना है इसको अब पॉइंटर, पॉइंटर ही है। वैसे इस प्रॉपर्टी को ऐड करने की ज़रूरत थी नहीं क्योंकि पॉइंटर ही है डिफ़ॉल्ट में। And border one pixel solid black and same button class पे क्या होना चाहिए, कलर, क्योंकि अगर ऊपर वाइट कलर है तो नीचे क्या होना चाहिए, black colour. And font weight bold, right. एक बार देखें ओवर करके, तो आप देख सकते हो जैसे मैं ओवर कर रहा हूँ तो ये वाइट हो जा रहा है, है ना, ये इस तरीके से। Good, looks good, okay. And इस पर भी आप ओवर की क्लास देखें, जैसे आपको कुछ नहीं करना है, एंड होवर लगाना है इस प्रॉपर्टी के अंदर, एंड then आपके सारे आइकन्स पे होवर आ जाएगा। तो आप इसको थोड़ा सा ट्रांजिशन भी दे सकते हो, ठीक। तो एक बार ज़रा इसको जूम करके देखते हैं अपने। Okay guys, it looks good. अब इसको थोड़ा सा सेंटर में और लेके आना है, वो सेंटर में और देख लेते हैं। चलो वो काम आपका है सेंटर में करने का, मैं फिर भी करके दिखा दे रहा हूँ कि ये जो टॉप से जुड़ा हुआ है ना, बिल्कुल हमें टॉप से जुड़ा हुआ नहीं चाहिए, हमें थोड़ा सा टॉप से मार्जिन चाहिए। तो आप इसको index dot C S S में जाएंगे हम अपनी, जो डिफ़ॉल्ट है, हाइट है, डिस्प्ले प्रॉपर्टी हमें सेट करनी होगी इसकी एक बार शायद। हम्म, यहाँ पर हम डिस्प्ले फ्लैट सेट करना बोल रहे थे, इसी वजह से वो सेंटर नहीं हो रहा था। अब देखो अब सेंटर में आ गया। ओके सो गाइस आप सकते हैं हमने बहुत ही कम टाइम में एक बहुत ही अच्छा login page design कर लिया। अगर आपको इसका साइन अप पेज डिज़ाइन करना है तो कॉपी कीजिए, एक कंपोनेंट बनाइए साइन अप नाम से, और आप easily sign up page create कर सकते हो। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें ए पी आई कॉल ऐड करेंगे और अपने हुक्स का यूज़ करेंगे कि हम यूज़ स्टेट और यूज़ इफेक्ट से कैसे यूज़र को लॉगिन करवा सकते हैं। एंड गाइस वो वीडियो जब आएगी जब आप प्लीज़ एक कमेंट पास करके जाएंगे कमेंट सेक्शन में कि रिएक्ट हुक्स में use effect and use state क्या आता, क्या काम आते हैं एंड हम उसे लॉगिन में कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर playlist नहीं देखी है तो I request you again playlist देख लेना रिएक्ट की, जिससे आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो सभी कंपोनेंट्स की। ओके, एंड अगर कोई भी नए टॉपिक वीडियो चाहिए तो please mention in the comments. Okay, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।